यार देखो आईपीएल आने में ना बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, तो मैंने सोचा यार सारी टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करनी तो बनती है मेरे भाई। तो आज मैं दो टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करने वाला हूं। पहली टीम है RCB। RCB क्यों? क्योंकि यार अभी विमेंस टीम भी धमाल मचा रही है इसीलिए। और जो दूसरी टीम है उसका नाम है लखनऊ सुपर जायंट्स। तो इस वीडियो में इन दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले RCB की विमेंस टीम को कंग्रेचुलेट करना तो बनता है मेरे भाई। पेरी पेरी लेडी क्या कमाल का परफॉर्मेंस करके जा रही है यार, मजा आ गया सही में यार। I just hope यार RCB की जो विमेंस टीम है इस आईपीएल की ट्रॉफी को उठा ले मेरे भाई। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे बोलना चाहूंगा, नए आए हो सब्सक्राइब कर देना, पुराने हो तो यार लाइक कर देना, कंजूसी मत करना मेरे भाई। तो देखो आप लोग अपने लेफ्ट हैंड साइड में देखो RCB की पूरी की पूरी टीम पड़ी हुई है। तो इन सारे प्लेयर्स से ना हम मतलब यार ग्यारह बंदों को चुनने वाले हैं कि कौन सी मतलब यार प्लेइंग इलेवन इनकी हो सकती है करके। आप लोग भी डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि यार आपको क्या लगता है कौन सी हो सकती है करके। अब देखो यहां पर जो ओपनर्स आने वाले हैं वो तो है फाफ डु प्लेसिस और Virat Kohli. अब मैं Will Jacks को भी देखना चाहता हूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Will Jacks की यहां पर कोई जगह नहीं बनने वाली है, because Faf du Plessis RCB का कैप्टन है, वो बंदा मतलब यार बाहर होने से रहा और मतलब यार लास्ट ईयर उसने RCB की तरफ से अच्छा ही परफॉर्म किया था। तो फाफ डु प्लेसिस और Virat Kohli इनकी तरफ से ओपनिंग करने वाले हैं, यहां पर को कोई भी सरप्राइज नहीं है, ठीक है। नंबर तीन में आएगा रजत पाटीदार। अब इस बंदे की फिटनेस कैसी है इस पे अभी फिलहाल के लिए क्वेश्चन मार्क है, लेकिन मैं होपफुल हूं कि यार ये बंदा फिट होगा करके। तो इस बार शायद ये बंदा आपको मतलब यार नंबर तीन के स्पॉट पे खेलते हुए दिख सकता है, लेकिन क्या ये बंदा फॉर्म में है भाई, इस पे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है डेफिनेटली। चौथे नंबर पे तो यार ग्लेन मैक्सवेल आने वाला है, यहां पर को कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और पांचवें नंबर पे कैमरून ग्रीन को ये लोग डेफिनेटली खिलाएंगे, इतना ज्यादा पैसा दिया है तो यार इस बंदे को तो बाहर ये लोग बैठाने वाले नहीं है। तो यहां तक इनकी जो मतलब यार प्लेइंग इलेवन है ना वो अभी तक मतलब यार कंफर्म है, यहां तक मतलब यार कोई भी सरप्राइजेस नहीं है, ये तो मतलब यार बच्चा बच्चा भी गेस कर सकता था। लेकिन इसके बाद जो प्लेइंग इलेवन होने वाली है ना, यहां पर को बहुत सारे आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। लाइक नंबर छह पे कौन आएगा, हमारे पास दो प्लेयर हैं, एक है महिपाल लोमरोर, दूसरा है श्रेयस प्रभुदेसाई। दोनों बहुत ज्यादा कमाल के प्लेयर है, लेकिन मेरे ख्याल से लास्ट ईयर ना जो प्रभुदेसाई था वो थोड़ा सा अंडररेटेड टाइप था, बताए। मैं यहां पर को जा रहा हूं श्रेयस प्रभुदेसाई के साथ, मुझे लगता है नंबर छह पे उस बंदे को खेलना चाहिए, अच्छा फिनिश करके जा रहा था। लोमरोर मतलब यार ठीक ठाक है, लेकिन मैं उसे मतलब यार प्लेइंग इलेवन में इनिशियली तो नहीं रखना चाहूंगा। अगर प्रभुदेसाई के मतलब यार परफॉर्मेंस नहीं आए तब जाके यार लोमरोर की तरफ जाना पसंद करूंगा। फिर जो नंबर सात का स्पॉट है यहां पर को डेफिनेटली एक कीपर आने वाला है, और वो कीपर होगा कौन, दिनेश कार्तिक होगा यार। I know Anuj Rawat बोलने वाले हो तुम लोग, लेकिन दिनेश कार्तिक का एक तो मतलब ये आखिरी आईपीएल है, तो वो जो इमोशनल वाली चीज है वो उसके फेवर में काम कर जाएगी। प्लस वो बंदा मतलब यार डेजिग्नेटेड फिनिशर माना जाता है, RCB ने अगर उस बंदे को रिटेन कर रखा है तो कुछ तो सोचा ही होगा। तो मेरे ख्याल से नंबर सात पे यार दिनेश कार्तिक खेलने वाला है। फिर इनको चाहिए एक स्पिनर। अब स्पिनर में इनके पास युजवेंद्र चहल तो है नहीं, तो दो ऑप्शन इनके पास है, पहला है करण शर्मा, दूसरा है मयंक डागर। I think पहले मैच में तो डेफिनेटली करण शर्मा खेलने वाला है, अगर इसकी मतलब यार बॉलिंग परफॉर्मेंस अच्छे नहीं आए तब जाके ये लोग मतलब यार मयंक डागर की तरफ जा सकते हैं। फिर तीन बॉलर आने वाला है, अब यहां पर को थोड़ा सा दिक्कत है, एक बॉलर मुझे लगता है आकाशदीप पक्का खेलने वाला है, अभी मतलब यार रिसेंटली खेला था, पेस भी थी इसके पास, तो मेरे ख्याल से इस बंदे को तो डेफिनेटली मौका मिलने वाला है।
दूसरा बंदा मोहम्मद सिराज तो काइंड ऑफ कंफर्म ही है, लेकिन जो आखिरी बॉलर है ना वहां पर कोई इनके पास इतने सारे ऑप्शन है ना, रीस टॉपली हो गया, अल्जारी जोसेफ हो गया, या फिर यार लोकी फर्ग्यूसन हो गया, किस किस को खिलाए। मेरा मानना है कि यार अगर ये लोग इंपैक्ट प्लेयर के रूप में यश दयाल को लेते हैं तो यार इनको एक राइट हैंड फास्ट बॉलर की तरफ जाना चाहिए, लेकिन अगर इंपैक्ट प्लेयर में कोई राइट हैंडर आता है तो यार मेरे ख्याल से यहां पर को प्लेइंग इलेवन में रीस टॉपली की जगह बननी चाहिए। तो मैं यहां पर को रख रहा हूं रीस टॉपली के साथ, कंडीशनल है डेफिनेटली, मतलब यार अगर लेफ्ट हैंडर चाहिए तो तुम लेफ्ट हैंडर के साथ भी जा सकते हो। अब मैं मान के चल रहा हूं जो इंपैक्ट प्लेयर होगा वहां पर कोई यार यश दयाल हो सकता है बॉलिंग वाले ऑप्शन में, तो देखते हैं मतलब यार क्या होता है। लेकिन यस ये है RCB की प्लेइंग इलेवन। अब दूसरी टीम के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है लखनऊ सुपर जायंट्स। भाई अब इनकी जो टीम है ना वो भी बहुत ज्यादा एक्साइटिंग है। मैं तो मतलब यार बार बार बोलते हुए आ रहा हूं कि यार ये जो टीम है काइंड ऑफ एक अंडररेटेड वाली कैटेगरी में। अब देखो यहां पर को यार आपको KL Rahul की वापसी होती हुई दिख रही है। इस बंदे को लेके ना सबके सब कंफ्यूजन में है, ये बंदा मतलब यार टॉप ऑर्डर में खेलेगा या फिर यार मिडिल ऑर्डर में खेलेगा। मुझे लग रहा है ये बंदा ओपनिंग करने वाला है भाई, नहीं आएगा मिडिल ऑर्डर में, जगह ही नहीं बन रही है इसकी मिडिल ऑर्डर में, तो मैं इसको ओपनिंग वाले स्पॉट पे रख रहा हूं। ओपनिंग करेगा ये क्विंटन डिकॉक के साथ, जा सकते हैं ये लोग काइल मेयर्स के साथ भी, देखते हैं किसके साथ जाते हैं। लेकिन यार क्विंटन डिकॉक शायद मेरे ख्याल से इस बार बाजी मार जाएगा। अब हर बार यार काइल मेयर्स की किस्मत इतनी ज्यादा अच्छी होगी नहीं, तो KL Rahul और क्विंटन डिकॉक मेरे ख्याल से यार यहां पर को ओपनिंग करने वाले हैं। नंबर तीन पे कौन आएगा? नंबर तीन पे दो ऑप्शन इनके पास है, एक है दीपक हुड्डा, दूसरा है देवदत्त पडिक्कल। लेकिन रिसेंट टाइम में जिस तरह से मतलब यार देवदत्त पडिक्कल की हाइप बनी हुई है ना, आई थिंक यार नंबर तीन पे देवदत्त पडिक्कल आने वाला है। लेकिन इनका जो टॉप थ्री है ना भाई, यहां पर को तीनों के तीनों मुझे एंकर टाइप वाले प्लेयर लग रहे हैं, तो मैं तभी सोच रहा था कि यार काइल मेयर्स की जगह बनती है नहीं बनती है करके। लेकिन फिलहाल मैं KL Rahul, क्विंटन डिकॉक और देवदत्त पडिक्कल के साथ जा रहा हूं तीन स्पॉट के लिए। नंबर चार पे ऑब्वियसली आने वाला है कौन? निकलस पूरन भाई, एक हिटर तो चाहिए इनको, तो नंबर चार पे डेफिनेटली आने वाला है निकी पी, यहां पर को बहुत ज्यादा कमाल की फॉर्म में है बंदा। पांचवें नंबर पे मैं रख रहा हूं दीपक हुड्डा को। आई थिंक यार इस बार इस बंदे को थोड़ा नीचे आना पड़ेगा because यार कंडीशन ही ऐसी है, टीम बैलेंस को आपको देखना पड़ेगा। तो नंबर पांच में मैं रख रहा हूं दीपक हुड्डा को। नंबर छह पे मैं रख रहा हूं मार्कस स्टोइनिस को। नंबर सात पे कौन आएगा? कृणाल पांड्या, जिससे इस बार मतलब यार कैप्टनसी छीन ली गई है। सो अनफॉर्चुनेट यार कृणाल भाई <laughs> गुस्सा मत होना कृणाल भाई यार। नंबर आठ पे कौन आएगा? एक स्पिनर आने वाला है रवि बिश्नोई, वहां पर को आपको देखने को मिलेगा। फिर जो नंबर नौ का बॉलर है ना, यहां पर कोई एक पेस बॉलर आ सकता है। एक तो इनके पास मतलब यार नवीन उल हक है, दूसरा है डेविड विली, अभी तीसरा मतलब यार समार जोसफ भी इनके पास है, लेकिन वो बंदा फिट है नहीं है मुझे नहीं पता। तो इन तीनों में से कोई एक आएगा। मेरे ख्याल से नवीन उल हक थोड़ा मतलब यार एक्सपीरियंस टाइप वाला हो गया आईपीएल में, तो शायद क्या पता यार उस बंदे के साथ ये लोग स्टिक करें। तो मैं जा रहा हूं नंबर नौ के स्पॉट पे नवीन उल हक के साथ। फिर मतलब यार जो दो फास्ट बॉलर इंडियन आने वाले हैं वहां पर कोई एक यश ठाकुर को मैं रख रहा हूं और एक मोहसिन खान मेरे ख्याल से यार यहां पर को आपको आते हुए दिख सकता है। तो ये है मतलब यार लखनऊ सुपर जायंट्स की प्लेइंग इलेवन। इनकी तरफ से मतलब यार जो इंपैक्ट प्लेयर होगा वो कौन हो सकता है? मेरे ख्याल से बैटिंग में चाहिए होगा तो आयुष बडोनी आ सकता है, बॉलिंग में मेरे ख्याल से यार अमित मिश्रा आ सकता है। तो ये दोनों मतलब यार इनके इंपैक्ट प्लेयर हो सकते हैं। RCB की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर कौन हो सकता है उसके बारे में मैंने बात नहीं की है शायद, तो वो भी मैं बता देता हूं। RCB की तरफ से यार एक तो महिपाल लोमरोड डेफिनेटली यार अगर बैटिंग में चाहिए तो वो बंदा आके कर सकता है, अनुज रावत भी हो सकता है, और अगर बॉलिंग में चाहिए तो यार विजय कुमार वयस्क इनके पास है। तो ये इन लोगों के मेरे ख्याल से यार इंपैक्ट प्लेयर होने वाले हैं। आपकी क्या राय है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। तो ये वाली वीडियो बस इतनी है। जाने से पहले कहना चाहूंगा अगर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई कमेंट सेक्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर कुछ आके ज्वाइन कर सकते हो। मीम्स देता हूं, अपडेट देता हूं, बहुत सारा डिस्कशन भी करते हैं, तो जाओ यार टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो मेरे भाई।